चंडिगड का मेर हमारा बनता है कि उनका बनता है ये जरूरी नहीं है कोई जरूरी नहीं है हमिया पे कोई सत्ता के लिए नहीं है हमारा बने चुनाव आते जाते रहते हैं चुनाव होते रहते हैं पार्टी आती जाती रहते हैं नेता आते जाते रहते हैं नेता आज ये कल आज ये पार्टी कल ये पार्टी आज इसका मेर कल इसका मेर देश के साथ खिलवाड नहीं होना चाहिए हमारे जनतंत्र के साथ खिलवाड नहीं होना चाहिए कि इन्होंने जो चुणाव के साथ खिलवार करना शोरू किया है इनने जो जनतंतर के साथ खिलवार के साथ कैमरे के अंदर पकड़े गए अगर यह चंडिगर जैसे छोटे से चुनाव में इतनी बड़ी गड़बड कर सकते है तो जाहिरे लोकसबह के और विधानसबह कि चुनाओं में तो पता नहीं कितनी बड़ी गड़बड करते होंगे हैं कि नहीं है पूरे देश के सामने आ गया किस तरह से गड़बड करते हैं इनके लिए देश जरूरी नहीं है इनके लिए जनतंत्र जरूरी नहीं है केवल और केवल सत्ता के लिए ये किसी भी हद तक सकते हैं सकता के लिए देश को भी बेच सकते हैं सकता के लिए देश को भी दाउं पे लगा सकते हैं दोस्तों हम ये कभी नहीं होने देंगे अपने देश के साथ खिलवार किसी आलत में नहीं होने देंगे अक्सर आरोप लगते थे कि बीजेपी चुनाव गडबड करके जीत वोटर लिस्ट में से नाम कटवा देती है, फर्जी नाम जुड़वा देती है, हम सुना करते थे कि फर्जी वोट पढ़वाती है, ऐसे सुनते थे लेकिन कभी सबूत नहीं मिला गीता में एक शलोक लिखा है, यदा यदा ही धर्मस से ग्लानिर भवती भारता, जब जब इस प्रिथवी के उपर बहुत ज़्यादा पाप हो जाता है, तो फिर उपर वाले को प्रिथवी के उपर आना पड़ता है तो उपर वाले को प्रिथवी पर आना पड़ता है का मतलब यह नहीं कि भगवान को आना पड़ता है, भगवान अपने तरीके से उपर आस्मान में बैठके ज़ाडू चलाता है यह जो चंडिगड का चुनाव है, यह यह दिखाता है कि इनका पाप का घड़ा कैसे भर गया था जब पाप का घड़ा भर जाता है बहुत ज़ादा, तो फिर प्रकृती अपनी ज़ाडू चलाती है, भगवान अपनी ज़ाडू चलाता है, चीजों को ठीक करता है चंडिगड का चुनाव कहने को तो छोटा सा चुनाव था, दस भाई दस किलोमीटर का एक छोटा सा शेहर है, मेर का चुनाव था, लेकिन दुनिया की सबसे बड़ी पाटी, चंडिगड के चुनाव में वोतों की चोरी करते हुए पकड़ी गई रंगे हातों पकड़ी झाल झाल